हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आपका भाई हाजिर हो चुका है और एक न्यू अपडेट्स के साथ। जैसे कि अभी TATA STEEL का और एक न्यू रिक्वायरमेंट निकल के एस्पायरिंग इंजीनियरिंग प्रोग्राम 2022 का जो रिक्वायरमेंट निकला हुआ है उसके ऊपर ही मैं एक वीडियो बना दिया हूँ। उसका क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा गया है उस वीडियो में पूरा फुल इन्फॉर्मेशन दिया हूँ। अगर आप उस वीडियो को नहीं देखें तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, आप जाके देखें, उसका पूरा फुल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है आपको पता चल जाएगा। हम इस वीडियो में ये जो फॉर्म निकला हुआ है इसको अप्लाई करने का प्रोसेस क्या है स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे और मैं आपको पूरा फॉर्म अप्लाई करके भी इस वीडियो में दिखाऊंगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस तरह का latest technical job notification, technical latest study material और interview tips आपका भाई आपके लिए इस चैनल में अपडेट्स करता रहता है। अगर आप हमारा telegram चैनल ज्वाइन नहीं किए हैं तो telegram चैनल भी ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे मैं टेक्निकल स्टडी मटेरियल के साथ साथ job updates भी वहाँ पे अपडेट्स करता रहता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं TATA STEEL का ऑफिशियल करियर वेबसाइट में हूँ। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। जैसे आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने खुल के आ जाएगा। आपको जो क्या करना है, यहाँ पे जो एप्लीकेशन एक दिख रहा है आपको एप्लीकेशन के टैब के ऊपर में क्लिक कर देना है। जैसे आप एप्लीकेशन के टैब के ऊपर में क्लिक करेंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने खुल के आ जाएगा। आपको क्या करना है, ये थर्ड नंबर का जो लिखा हुआ है एस्पायरिंग इंजीनियरिंग प्रोग्राम 2022 एप्लीकेशन फॉर्म, उसके ऊपर में आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप उसके ऊपर में क्लिक करेंगे इसका जो फॉर्म जो देखे आपको देखने को मिल जाएगा, पूरा फॉर्म यहाँ पे फिल करने को आपको दिखा देगा। यहाँ पे पहले जो आपको देखने को मिल जाएगा कैंडिडेट टाइप्स को, उसको आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जनरल और एम्प्लॉय वार्ड। अगर अगर आप एम्प्लॉय वार्ड से बिलोंग करते हैं तो एम्प्लॉय वार्ड से चूज कर सकते हैं, नहीं तो आप नॉर्मली जनरल यहाँ पे चूज कर लीजिए। यहाँ पे पर्सनल आईडी आइडेंटिफिकेशन नंबर के लिए आप यहाँ पे अपना आधार कार्ड का यहाँ पे आप नंबर दे सकते हैं या पैन कार्ड भी यहाँ पे फिल कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पे आपको अपना नेम, यहाँ पे नेम, मिडिल नेम और लास्ट नेम यहाँ पे चूज कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पे आप अपना जेंडर को फिल कर दीजिए। फिर यहाँ पे कैटेगरी में आपको देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे जनरल, एस सी, एस टी जो आप है, जो यहाँ पे आपको ओबीसी का ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। जो ओबीसी कैंडिडेट है वो यहाँ पे जनरल में यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। उसके नेक्स्ट यहाँ पे आपको जो कैंडिडेट डेट ऑफ बर्थ दिख रहा है, यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पे सिलेक्ट करना है। जैसे कि मैं आपको बताया था जनरल कैंडिडेट यहाँ पे थर्टी एज तक अप्लाई कर सकते हैं और S C S T candidate यहाँ पे थर्टी टू ईयर तक यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे डोमिसाइल में उसके बाद में आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पे ऑल इंडिया कैंडिडेट इसको अप्लाई करने के लिए एलिजिबल रहेंगे, जैसे कि मैं पहले ही वीडियो में बता चुका हूँ। फिर यहाँ पे नेक्स्ट आपको यहाँ पे जो विजिबल आइडेंटिफिकेशन मार्क यहाँ पे दे देना है। अगर यहाँ पे आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है तो आपको यहाँ पे पीडब्ल्यूडी यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। नेक्स्ट यहाँ पे आपको अपना यहाँ पे ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर ले लेना है। मोबाइल नंबर फिल करने के बाद यहाँ पे आपको जो एंटर जो यहाँ पे कैप्चा दिख रहा है, ये कैप्चा को फिल करके यहाँ पे आपको ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर को यहाँ पे वेरीफाई कर लेना है। वेरीफाई करने के बाद यहाँ पे आपको अपना जो कम्युनिकेशन का यहाँ पे एड्रेस फिल कर लेना है। जैसे कि यहाँ पे आपका जो प्रेजेंट एड्रेस यहाँ पे फिल कर दीजिए। फिल करने के बाद यहाँ पे आपको अपना परमानेंट एड्रेस यहाँ पे फिल कर लेना है। अगर आपका प्रेजेंट और परमानेंट सेम है तो आप यहाँ पे टिक बॉक्स में आप यहाँ पे टिक कर दीजिए। नेक्स्ट एकेडमिक क्वालिफिकेशन में आपको यहाँ पे टेंथ का यहाँ पे जो आपको फिल कर लेना है। यहाँ पे स्कूल नेम, यहाँ पे बोर्ड ऑफ यूनिवर्सिटी, ईयर ऑफ पासिंग और आपका यहाँ पे मार्क यहाँ पे फिल कर देना है। अगर आप ट्वेल्थ किए हैं तो यहाँ पे ट्वेल्थ फिल कर दीजिए, नहीं तो आप इसको ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। नेक्स्ट आपको यहाँ पे टेक्निकल क्वालिफिकेशन में आपको देखने को मिल जाएगा। इंजीनियरिंग प्रोजेक्ट में आपको यहाँ पे वन कुछ भी चूज कर लेना है। यहाँ पे ऑपरेशन प्लांट में आपको यहाँ पे एक चूज कर लीजिए। फिर यहाँ पे स्टील प्लांट मेंटेनेंस में यहाँ पे आपको वन या टू को कोई भी इसको चूज कर सकते हैं। फिर यहाँ पे क्वालिफिकेशन में आपका जो B B tech B S C candidate है उसको आप चूज कर लीजिए। यहाँ पे डोमिन फॉर अप्लाई जो देखने को मिलेगा आपको यहाँ पे अपना ब्रांच सिलेक्ट कर लेना, जैसे कि मेटलर्जी हो गया, mechanical हो गया, production engineering, mining, civil, structural, यहाँ पे आपका जो भी ब्रांच है उसको ब्रांच को यहाँ पे चूज कर लीजिए। यहाँ पे एग्जामिनेशन पास में आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको जो, अ, बी बी टेक कोई भी कैंडिडेट है यहाँ पे आपको फिल कर लेना है। जैसे कि यहाँ पे आपको institute name, board of university, branch, year of passing और यहाँ पे आपको जो परसेंटेज यहाँ पे फिल कर लेना है। फिल करने के बाद अगर आप डिप्लोमा के बाद बीटेक किए हुए हैं तो आपको यहाँ पे अपना जो डिप्लोमा यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि यहाँ पे आपको क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखने को मिल जाएगा M tech, M B A, diploma. अगर आप डिप्लोमा कैंडिडेट है, एम टेक कैंडिडेट है तो यहाँ पे आपका अदर कोई भी क्वालिफिकेशन है तो आप इसको यहाँ पे फिल कर दीजिए। नेक्स्ट आपका details of work, work experience. अगर आपके पास कोई भी वर्क एक्सपीरियंस है, जैसे कि अप्रेंटिस किए हुए हैं, अगर आप कोई भी इंडस्ट्री में वर्क किए हुए हैं तो आप यहाँ पे अपना एक्सपीरियंस फिल कर सकते हैं। अगर आप फ्रेशर कैंडिडेट है तो आपको इसको फिल करने का कोई भी ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट यहाँ पे आपको यहाँ पे अपना जो लेटेस्ट जो रिज्यूम है, अपडेटेड रिज्यूम को यहाँ पे अपलोड कर लीजिए। अपलोड करने के बाद यहाँ पे आप जो अपना प्रेफरेंस, आप कहाँ पे प्रेफरेंस देना चाहते हैं, यहाँ पे पहले यहाँ पे जामशेदपुर है, अनुगुल है, कलिंगनगर जाजपुर है, या माइंस यहाँ पे जो झारिया जो वेस्ट बोकारो में, आप यहाँ पे अपना हिसाब से यहाँ पे लोकेशन चूज कर सकते हैं। लोकेशन चूज करने के बाद यहाँ पे प्रेफरेंस ऑफ इंटरव्यू में आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा आप अपना इंटरव्यू कहाँ पे देना चाहते हैं, वहाँ पे भी आपको यहाँ पे सिलेक्ट करने का ऑप्शन दिया गया है। नेक्स्ट यहाँ पे आपको जो है टिक बॉक्स दिख रहा है, टिक बॉक्स में क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक सबमिट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आपको क्या करना है, यहाँ पे आपका फॉर्म को सबमिट कर देना है। अगर आपको फिर भी कोई भी प्रॉब्लम हो रहा है तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ मेरा इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा होगा। अगर इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। इस तरह का latest technical job notification, technical latest study material और interview tips आपका भाई आपके लिए इस चैनल में अपडेट्स करता रहते हैं।